हेलो दोस्तो मैं सचीन स्वागत करता हूँ आपका गुरो मनी अलगो चानल पे आज की वीडियों में हम सिखेंगे कि हम ट्रेट्टाउन के प्लैट्फॉर्म पे मैगडी इंडिकेटर का अलगो केसे बनाते हैं पहले हम चार्ट पर देखते हैं कि हम मैगडी की कंडिशन के से ट्रेस करते हैं और उसे अलगो में के से करनवर्ट करेंगे तो चार्ट में हम buy और sell की condition देखते हैं हमने यहाँ HDFC bank का 10 minute की time frame पे चार्ट लगाया है और MagDee जो की default setting है यहाँ कर लिए ठीक है तो हम पहले MagDee का setting देखते हैं तो इसमें हमने जो setting रखा है वो default रखा है 12, 26, 9 का और यहाँ हमें दिखाई दे रहा है MagDee का जो signal है वो red color में है और MagDee indicator black color में है ठीक है तो हम चार्ट पे देख रहे हैं अभी कि जैसे हमें sell का signal यहाँ मिला था यहाँ हमें sell का signal मिला है मतलब इस candle पे इसमें cross ओर के आए तो यहाँ इसमें किसको cross ओर के आए तो हमने पेले देखा से टे में यह हमारी signal की यह line है MagDee के और यह हमारे MagDee की line है ठीक है तो यहाँ हमें दिखाई देता है कि जब हमारे MagDee के line ने signal की line को नीचे की तरफ cross किया है तो हम sell करेंगे ठीक है sell अब हम देखते है कि buy की condition कैसी होती है तो यहाँ हमें buy का signal दिखाई दे रहा है ठीक है चार पर तो इस condition में हम देख रहें कि यहाँ MagDee signal and MagDee की line का cross ओर उसमें MagDee के line ने MagDee signal के line को उपर की तरफ तरफ cross किया है तो हम इसको अलगों में कैसे define करेंगे यह अब हम देखते हैं मतलब हम हमारा अज बनाएंगे जब हमें sell का signal मिले तो sell करो और हमारा position day end पे close करो या हमें जब buy का signal मिले तब हम उसे square up करें और उस direction में फिर से हमारा sell का टेड़ ट्रिगर हो जाए ठीके अब इसको हम अलगों कैसे करते हैं यह हम देखते हैं तो हम ट्रेटन पे create strategy पे क्लिक करेंगे जो कि हमें strategies के option मिलता है strategy को हम नाम देते हैं मैक डी और लोगो टैक्स और description हम खाली चुटते हैं पहले हम दो set add कर लेते एक हमारा buy के लिए और दूसरा sell के लिए अब हम condition add करेंगे तो हम पहला keyword यूज़ करेंगे position का जो उसमें हम cross का keyword यूज़ करेंगे और हमारी position रहेगी मतलब जो अभी candle close हुए है उसके cross और पे क्या हुआ तो हम पहले cross पे क्लिक करेंगे अब हमें series one end को पूछ रहा है तो हम पहले में डालेंगे Magdy जूसरे में डालेंगे Magdy signal मतलब Magdy ने Magdy signal को कैसे cross किया जो भी press रहता है वो उपर की तरब cross करता है जिसको करेंगे हम ओके तो इस तरह हमें यहाँ setting में लिए Magdy और Magdy के signal की तो हम फिर से देखते हैं तो हमारा यह पहला करेंगे हम बाई का तो यहाँ हमने देखा है Magdy को उपर cross करते हुए Magdy के signal को तो यहाँ हमने पहले Magdy लिया अब हम यहाँ symbol पर क्लिक करेंगे और यहाँ time frame change करेंगे 10 minute का और इसको करेंगे ok अब instrument पर हम क्लिक करके यह nsc select करेंगे और यहाँ hdfc bank और इसको ok करेंगे सेम इसी तरह हम Magdy के signal का data को जो हे 10 minute का time frame लेते है और इंस्टूमेंट में करेंगे nsc hdfc bank इस तरह हमने minus one candle को जो crossword हुआ है उसका condition add किया है अब इसको हम करेंगे submit यह हमने hdfc की buy की condition की तो अब हम इसको buy में add करेंगे अब हम प्रोड़क हम यह माइस करेंगे क्वान्टिती हम रखेंगे 100 और इसको करेंगे add इस तरह हमने position में हमारी buy की entry add की है अब हम इसका exit क्या रखेंगे तो इसका exit हम रखेंगे जब वो फिर से cross हो जाए cell की तरफ तो इसको क्या करेंगे हम जो पहला setup ने बना है इसको copy करेंगे और इसको paste करेंगे exit में और edit पे click करेंगे अब हम इसको क्या करेंगे जो magdi है और magdi signal है उसको करेंगे interchange तो क्या करेंगे हम cross पे click करेंगे, magdi की जगा करेंगे Magdi signal और गने signal की जगा करेंगे Magdi, मेटी अब हम पूट से इसको time ऑक इसको से अधिक्रमन में stock क्रेंगे झाल झाल ठीक है इस तरह हमने इसको add किया है और इसको करेंगे submit दोस्तों इस तरह हमने set one में हमारी buy की condition add की है जो की हमारे magni के crossover पे buy होगा और उसका crossover sale की तरफ change होने पे उसको exit कर देगा same इसी तरह हम sale की condition add करेंगे जो की रहेगी हमारे पहले के exit की तरह तो इसको हम करेंगे exit को copy और इसको paste करेंगे set two में ठीक है और set one की entry को copy करके हम paste करेंगे set two के exit में और position में add करेंगे हम sale की condition HDFCP तो इसको करेंगे और इसको करेंगे add और close अब हम universal exit में add करते है target stop loss and time ठीक है universal exit में हम क्या करेंगे add feel condition add करेंगे target stop loss and profit ठीक है पहला keyword हम यूज़ करेंगे time के लिए time in a c is equal to फिर नंबर का keyword देंगे अब इसको करेंगे अंगरा मतलब तीन बजह हमारे position square up हो जाए फिर हम pnl का keyword यूज़ करेंगे pnl greater than फिर नंबर को copy करके paste करेंगे हम इससे इसने रहे है और हम फंद्रास इसन रुपए का profit एक्सिप करेंगे तो इसको हम फंद्रास इसन देते अब हम pnl को फिर से copy नीच डालेंगे फिर इसको करेंगे less than फिर नंबर का keyword कापी करके या पेश्ट करेंगे और हम लॉस रखना चाहते हैं हजार मतलब सो से और के रिए हम फंद्राइसों प्रॉपिट और एक हजार का प्लॉस पे काम करेंगे ठीक है तो इसको करेंगे सब्मिट यहां रियक्टिव पे हम करेंगे ट्विल हुआर मतलब जब भी हमारा प्रॉपिट और लॉस आ जाए या एक्जिट हो जाए उसके बाद मारा ट्विल हुआर के बाद स्ट्रेजी पर इससे एक्टिट हो जाए अगले दिन के लिए ठीक है कंडिशन चेके में हम चेक कंट्यूनेस करेंगे और इसको हम करेंगे क्रियेट दोस्तों इस तरह हमने मैगनिका अलगो टेटोन के प्लैट्फूम पर बनाया है अगर आप पहले बारे यूडियो देख रहे है तो हमारे चानल पर और भी यूडियो हमने अप्लोड की है कि अलग अलग तरह के अलगो हम कैसे बना सकते हैं इस सब का आप कॉंबिनेशन बन आना हो तो आप हमें कॉंटाक भी कर सकते हैं या हमारी वीडियो देखके बना भी सकते हैं और हमारे जो रेडिमेड अलगो है मतलब हम यूज करते हैं तो उसका पॉपरमस देखने के लिए आप हमारे टेलिग्राम चैनल को जोईन कर सकते हैं टेलिग्राम चैनल का लिंक हम हमारे अलगों या आपको कोई अलगों बना नहों वह भी फ्रियोप कॉस्ट तो आप हमारे अंडर ट्रेटान और अलाइजबू का अकाउंड ओपन कर सकते हैं तो आपको ए सर्विस फिले मिलते हैं दोस्तों इस यूडियो में बस इतना ही अगर आपको यूडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजे अपने दोस्तों के साथ शेर कीजे इस यूडियो में बस इतना ही थैंक्स पर वाचिंग धन्यवाद